हलो एवरीबर दिस इस कल्ले आनी एडी वाजिंटी बीटी फ्रेंज मैं आज आज आपने किसास्थ रहने जा रही हूं एक बहुत एफेक्टिव फेस बास्क जिसके साहता से आप अपने फेस पर बजेंट ब्लैक स्पोर्स प्रॉंस और पिमेटेशन को काफी इस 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 और जब जैसे कूरते हैं तो अपने पीछे स्पोर्स छोड़ जाते हैं इसके बज़र से आपके फेस पर धभी वह जाते हैं वह बहुत दंदे दिखते हैं तो इसका अगर आप ट्रीटमेंट ना करो बैगलर वेसे पर यापते पर पर्रमानेटली हो जाते हैं आप इसे सो म इसमास्क बहुत एजी है, बहुत ही ज्यादा कम टाइम में यह वला इसमास्क रेडी हो जाएगा और आपके फेस के लैक्स प्राउज प्राउज को चिंट करेगा इस फेस पैक को बनाने के लिए मैंने यहां पे मिडियम सास पोटाटो को पिल ओफ कर लिया है इसमें मैं एक पॉटाटो जूस आड़ करूँगी और आप स्पून लेमन का जूस आड़ करूँगी इन तीनों इंग्रेडेंट को काफी अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी देन इसमें मैं एक पॉटन बोल को डिप कर लूँगी अब मैं इसे अपने फेस पर अपलाए करूँगी मैंने इसमें टोमाटो का जूस आड़ किया हुआ है टोमाटो जूस में परजंट लाइक को फीन एजेंट डाव स्पोर्स को बहुत ही इसली क्योर करता है टोमाटो एक नेच्रल एक्सपोलियेटर की तरह बर करता है जो आपके स्कीन को एक्सपोलियेट करता है इसमें रिच क्वाइंटिटी में बिटामिन A, C और अंटियोक्सिडेंट होता है जिसके हिल्टी स्कीन एलाश्टिसिटी को मेंटेन करता है और फानला रिंकल्स को भी रिड्यूस करता है पोटैटो जूस में बहुत सारे नेश्रल एंजाइम्स स्टार्श और विटामिन सी होता है जो हमेरे स्कीन के डेट सेल्स डाव स्पोर्ट संटैन हापर पिग्मेंटेशन को रिमूब करता है लेमन जुस में पर्जन शाइचिक एसेड स्कीन को नेश्र लीच करता है लेमन होती अच्छा लाइटनिंग एजेंट है जो आपके स्कीन को लाइटं ब्रायिटन करता है साथ यसाठाम सब्स आपर पिग्मेंटेसन को ही डिडिउस करता है मैं 30 मिनट्र ड्राय होने कर सकते हो तो इस फेस मास को आप एक बार चरूर ट्राइक करना और इसे आप रूज ट्राइक करना इसे आप फोदी देखोगे 15 से 20 दिन में आपको फेस बहुत ही ज्यादा पहले से क्लियर हो जाएगा अगर अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्वाइब करके प्रेश कर लिजी वीडियो को लाइक भी कर देजेगा और यह वाला फेस फैक जरूर ट्राइक करिएगा थैंक्स वर वाचिन वीडियो चिल रहें बाबाई